हेलो नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहां पर स्वागत है। दोस्तों हम लोग आज यहां पर झारखण्ड जीके का क्लास नंबर 22 जो है वो यहां पर देखेंगे। इसमें आज नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। और डेली मॉर्निंग में यहाँ पर छः बजे जो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो आती है और नौ बजे जो है वो यहाँ पर अब झारखण्ड जीके की वीडियो आती है, तो आप इसे देखा करें, ठीक है। आपको एग्जाम में जो है वो झारखण्ड जीके से संबंधित प्रश्न जो भी होंगे आपके छूटेंगे नहीं, ठीक है। चलिए हम लोग यहाँ पर आज का यहाँ पर महत्वपूर्ण जो है वो जीके यहाँ पर हम लोग नदियों से संबंधित देख रहे हैं, तो आज हम लोग यहाँ पर उसी को कंटिन्यू रखेंगे, ठीक है। और हम लोग यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी कहाँ से निकलती है? स्वर्ण रेखा नदी कहाँ से निकलती है? राजमहल की पहाड़ी से, दुधवा पहाड़ी से, छोटा नागपुर का पठार से, या फिर त्रिकूट की पहाड़ी से? त्रिकूट की पहाड़ी से। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? इन चार ऑप्शन में से आपका सही आंसर जो है वो क्या होगा बताइए इसका। और आप कॉपी और पेन लेकर बैठा करें, ठीक है। आप यहाँ पर कमेंट नहीं करते हैं कोई बात नहीं, लेकिन आप खुद से कॉपी या कलम लेकर बैठा करें और देखें कि आपका कितना जो है वो सही होता है क्वेश्चन आंसर, ठीक है। इससे आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कि आपकी कितनी अच्छी तैयारी है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। तो छोटा नागपुर का पठार से जो है यहाँ पर निकलती है, ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा आपका यहाँ पर। तो रांची के नगड़ी गांव से ये निकलती है, ठीक है। तो छोटा नागपुर पठार में रांची आता है और रांची से ही जो है यहाँ पर रांची के नगड़ी गांव से निकलती है स्वर्ण रेखा नदी। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पर स्वर्ण रेखा की सहायक नदी कौन सी है? स्वर्ण रेखा की सहायक नदी कौन सी है? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए, कोकरो, कांची, खरकई या यह सभी। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? स्वर्ण रेखा की नद सहायक नदी कौन कौन सी है? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। यह सभी होगा, कोकरो भी है, कांची भी है और खरकई भी जो है वो आपका यहाँ पर स्वर्ण रेखा नदी की सहायक नदी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी का मुहाना कहाँ है? कहाँ पर जाकर ये किसमें मिल जाती है, कहाँ गिरती है ये? बंगाल की खाड़ी में, गंगा में, दामोदर में या गुमानी में? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? स्वर्ण रेखा नदी की मुहाना जो है वो कहाँ है? बंगाल की खाड़ी, गंगा, दामोदर या गुमानी?
तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। स्वर्ण रेखा नदी का मुहाना जो है वो कहाँ है? बंगाल की खाड़ी है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्वर्ण रेखा नदी का झारखंड में अपवाह क्षेत्र कितना है? ठीक है, झारखंड में अपवाह क्षेत्र कितना है? ठीक है, ग्यारह हज़ार आठ सौ साठ किलोमीटर स्क्वायर, ग्यारह हज़ार आठ सौ अड़सठ किलोमीटर स्क्वायर, बारह हज़ार आठ सौ साठ किलोमीटर स्क्वायर, बारह हज़ार आठ सौ अड़सठ किलोमीटर स्क्वायर। बताइए कितना अपवाह क्षेत्र है स्वर्ण रेखा नदी का? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर। ठीक है, ग्यारह हज़ार आठ सौ अड़सठ किलोमीटर स्क्वायर जो होगा आपका स्वर्ण रेखा नदी झारखंड का अपवाह क्षेत्र होगा। ठीक है, तो स्वर्ण रेखा नदी का झारखंड में अपवाह क्षेत्र कितना है? ग्यारह हज़ार आठ सौ अड़सठ किलोमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, झारखंड की एकमात्र नदी कौन सी है जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है? झारखंड की एकमात्र नदी कौन सी है जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है? ठीक है, तो आपका ऑप्शन है कांची नदी, सोन नदी, स्वर्ण रेखा नदी या दामोदर नदी। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? कौन सी ऐसी नदी जो है एकमात्र जो स्वतंत्र रूप से झारखंड की बंगाल नदी जो है वो बंगाल की खाड़ी में स्वतंत्र रूप से गिरती है? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। स्वर्ण रेखा नदी जो है वो झारखंड की एकमात्र नदी है जो बंगाल की खाड़ी में स्वतंत्र रूप से गिरती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पर झारखंड में स्वर्ण रेखा नदी का अपवाह क्षेत्र किन जिलों में है? ठीक है, झारखंड में स्वर्ण रेखा नदी किन किन जिलों में बहती है? रांची में, पूर्वी सिंहभूम में, पश्चिमी सिंहभूम में, ए एवं बी। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? किन किन जिलों में बहती है या किन जिलों में बहती है? तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा आपका बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर। ठीक है, रांची और पूर्वी सिंहभूम में स्वर्ण रेखा नदी बहती है। ठीक है, झारखंड के दो जिलों में बहती है, रांची और पूर्वी सिंहभूम में। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस नदी की रेत में सोना पाया जाता है? झारखंड के किस नदी की रेत में सोना पाया जाता है? गुमानी, मोर, स्वर्णरेखा, अजय। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? झारखंड के किस नदी की रेत में सोना पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा, जैसा कि नाम में ही इसके स्वर्ण जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये स्वर्ण रेखा नदी होगा। ठीक है, स्वर्ण मीन्स होता है सोना। ठीक है, तो यहाँ पर जो है स्वर्ण रेखा नदी में रेत की रेत में सोना पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा आपका यहाँ पर। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, बराकर नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? बराकर नदी कहाँ से निकलती है? उत्तरी छोटा नागपुर पठार से, पाट क्षेत्र से, रांची का पठार से या फिर पारसनाथ से? बराकर नदी कहाँ से निकलती है? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? उत्तरी छोटा नागपुर, पाट क्षेत्र, रांची का पठार या पारसनाथ?
तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। और उत्तरी छोटा नागपुर से ये निकलती है बराकर नदी, ठीक है, उत्तरी छोटा नागपुर और जो है दक्षिणी छोटा नागपुर, ठीक है। तो ये यहाँ पर आपस में अलग अलग हैं, तो यहाँ पर देख लीजिए उत्तरी छोटा नागपुर से निकलती है बराकर नदी। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पर नौवें नंबर क्वेश्चन में बराकर नदी का मुहाना कहाँ है? बराकर नदी का मुहाना कहाँ है? कहाँ पर जाकर ये मिल जाती है या कहाँ पर गिरती है जाकर ये, या जहाँ का ख़त्म हो जाती है? बराकर नदी का मुहाना है कौन? कांची, स्वर्णरेखा, दामोदर या गुमानी? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। बराकर नदी का मुहाना कहाँ है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका बिल्कुल सही आंसर होगा, दामोदर नदी में मिल जाती है ये, ठीक है। तो इसलिए दामोदर नदी जो होगा इसका मुहाना होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा आपका यहाँ पर। बराकर नदी का मुहाना कहाँ है? दामोदर नदी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, बराकर नदी का अपवाह क्षेत्र किन जिलों में है? बराकर नदी जो है वो किन किन जिलों में बहती है, ठीक है, या किस जिले में बहती है? हजारीबाग में, गिरिडीह में या धनबाद में? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। बताइए इसका सही आंसर जो है क्या होगा। बराकर नदी का जो है आ, किन जिलों में अपवाह है, किन जिलों से होकर गुजरती है? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। डी जो है वो बिल्कुल सही होगा। इन सभी जिलों से बहती है, हजारीबाग से भी बहती है, गिरिडीह में भी बहती है और धनबाद जिले में भी बहती है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। दक्षिणी कोयल नदी का उद्गम स्थल है। दक्षिणी कोयल नदी जो है वो कहाँ से निकलती है? नगड़ी रांची से, बरवाडीह लातेहार से, पद्मा हजारीबाग से या पिस्का रांची से? दक्षिणी कोयल, ठीक है, दक्षिणी कोयल पूछा जा रहा है। दक्षिणी कोयल नदी का उद्गम स्थल क्या है? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। दक्षिणी कोयल कहाँ से निकलती है? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। नगड़ी रांची से निकलती है, ठीक है। दक्षिणी कोयल नदी कहाँ से निकलती है? नगड़ी रांची से निकलती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी कोयल की सहायक नदी कौन कौन, कौन सी है? दक्षिणी कोयल नदी की सहायक नदी कौन सी है? संजय, बराकर, रारू या कारो? दक्षिणी कोयल की सहायक नदी कौन सी है? दक्षिणी कोयल, संजय, बराकर, रारू या कारो? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। कारो नदी जो है वो दक्षिणी कोयल की सहायक नदी है। तो चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी कोयल नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? ठीक है, अपवाह क्षेत्र कितना है? दस हज़ार निन्यानवे किलोमीटर स्क्वायर, ग्यारह हज़ार निन्यानवे स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, आ, या फिर आ, यहाँ पर देख लीजिए बारह हज़ार निन्यानवे किलोमीटर स्क्वायर, तेरह हज़ार निन्यानवे किलोमीटर स्क्वायर। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। दक्षिणी कोयल नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है?
तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर आप यहाँ पर देख लीजिए बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर। ग्यारह हज़ार निन्यानवे किलोमीटर स्क्वायर जो है दक्षिणी कोयल नदी का अपवाह क्षेत्र है, ठीक है। दक्षिणी कोयल नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? ग्यारह हज़ार निन्यानवे किलोमीटर स्क्वायर। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी कोयल किस जिले से होकर गुजरती है या किस जिले में बहती है? लोहरदगा, गुमला, पश्चिमी सिंहभूम, रांची। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? दक्षिणी कोयल नदी जो है किस जिले से होकर गुजरती है? लोहरदगा से, गुमला से, पश्चिमी सिंहभूम से, रांची से। बताइए इसका सही आंसर जो होगा क्या होगा? दक्षिणी कोयल किस जिले से होकर गुजरती है? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए भी होगा, बी भी होगा, सी भी होगा, डी भी होगा। इन सभी जिलों से आपको यहाँ पर जो है वो दक्षिणी कोयल नदी गुजरती है। लोहरदगा से भी गुजरती है, गुमला से भी गुजरती है, पश्चिम भूमि से भी गुजरती है और रांची से भी गुजरती है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा ये सभी हो जाएगा, ए भी होगा, बी भी होगा, सी भी होगा, डी होगा, यहाँ पर जो है वो यह सभी होगा, ठीक है। आंसर जो होगा यह सभी होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पर आंसर जो होगा ए बी सी डी सभी होगा, ठीक है। शंख नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? शंख नदी कहाँ से निकलती है? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? चैनपुर गुमला, मुंगेर बिहार, रांची या सरायहाट दुमका। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? शंख नदी का उद्गम स्थल क्या है, कहाँ से निकलती है शंख नदी? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, चैनपुर गुमला से शंख नदी निकलती है, ठीक है। शंख नदी कहाँ से निकलती है? चैनपुर गुमला से निकलती है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। शंख नदी का मुहाना कौन सा है, ठीक है, कहाँ पर जाकर वो मिल जाती है या कहाँ पर उसका नदी जो है समाप्त हो जाती है वो? उत्तरी कोयल नदी, सोन नदी, स्वर्णरेखा नदी या कोई दक्षिणी कोयल नदी। शंख नदी किस, इसको भी कह सकते हैं कि सहायक नदी, किसकी सहायक नदी है वो भी आप इसमें जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो बताइए इस शंख नदी का मुहाना जो है वो कहाँ है? शंख नदी का मुहाना कौन सी, कहाँ पर है बताइए, कौन सी नदी पर मिल जाती है जाकर? तो इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा आपका यहाँ पर, ठीक है। तो दक्षिणी कोयल में जा इसका जो है वो मुहाना है और ये दक्षिणी कोयल में ही जाकर क्या होती है, मिल जाती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, शंख नदी का अपवाह क्षेत्र जो है वो कितना है? शंख नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? शंख नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? इकतालीस सौ, बयालीस सौ, बयालीस सौ सात या इकतालीस सौ सात किलोमीटर स्क्वायर। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? शंख नदी का अपवाह क्षेत्र जो है वो कितना है?
तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। इकतालीस सौ सात किलोमीटर स्क्वायर जो है इसका अपवाह क्षेत्र है, ठीक है। अब शंख नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? इकतालीस सौ सात किलोमीटर स्क्वायर। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देख लीजिए, शंख नदी की सहायक नदी कौन सी है? शंख नदी की सहायक नदी कौन सी है? चिर्रा, लावा, केदार, कोक। शंख नदी की सहायक नदी कौन सी है? चिर्रा, लावा, केदार, कोक। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? शंख नदी की सहायक नदी कौन सी है? चिर्रा, लावा, केदार, कोक। तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए भी होगा, बी भी होगा, सी भी होगा और डी भी होगा, ठीक है। तो ये सभी जो है शंख नदी की सहायक नदी हैं। तो आंसर जो होगा आपका यहाँ पर यह सभी होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है वो ए भी होगा, बी भी होगा, सी भी होगा और डी भी होगा। तो ये सभी जो है शंख नदी की सहायक नदी हैं, चिर्रा, लावा, केदार, कोक। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, शंख नदी किस जिले से होकर गुजरती है? शंख नदी किस जिले से होकर गुजरती है? लोहरदगा से, गुमला से, रांची से, सिमडेगा से। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? शंख नदी किस जिले से होकर गुजरती है? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। गुमले जिले से होकर जो है वो ये गुजरती है, ठीक है। शंख नदी किस जिले से होकर गुजरती है? गुमला जिला से यहाँ पर गुजरती है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अजय नदी कहाँ से निकलती है? अजय नदी कहाँ से निकलती है? इसका ऑप्शन देख लीजिए, मुंगेर, रांची, नवादा या धनबाद। कहाँ से निकलती है? मुंगेर, रांची, नवादा या धनबाद से। कहाँ से निकलती है अजय नदी? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक ठीक है, मुंगेर से निकलती है ये, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, अजय नदी मुंगेर से निकलती है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अजय की सहायक नदी कौन सी है? अजय की सहायक नदी कौन सी है? पथरो, जयंती या दोनों, इनमें से कोई नहीं। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? अजय नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो इसका ऑप्शन नंबर ए सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। और पत्थरों और जयंती ये दोनों ही अजय नदी की सहायक नदी है, ठीक है। अजय नदी की सहायक नदी कौन कौन सी है? पत्थरों और जयंती, ये दोनों ही जो है वो अजय की सहायक नदी है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर देख लीजिए, अजय नदी का मुहाना कहाँ पर है? अजय नदी का मुहाना कहाँ है? गंगा में, सोन में, ब्राह्मणी में या भागीरथी में? कहाँ पर जाकर ये मिल जाती है? किस नदी में मिल जाती है? ठीक है, बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? अजय नदी का मुहाना कौन सा है?
तो इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पर, ठीक है। तो अजय नदी जो है वो भागीरथी में मिल जाती है, ठीक है। और वो कहाँ पर मिलती है देख लीजिए, कटवा, कटवा करके जगह है निकट पश्चिम बंगाल में, वहाँ पर जाकर ये मिल जाती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, भागीरथी में मिल जाती है। अजय नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? अजय नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? अजय नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? तीन हज़ार बारह, छत्तीस सौ बारह, तीन हज़ार या पैंतीस सौ? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? अजय नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? तो इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, छत्तीस सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। अजय नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? छत्तीस सौ बारह किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अजय नदी किस जिले में बहती है? ठीक है, दुमका में, देवघर में, साहिबगंज में या फिर ए एवं बी दोनों में? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? अजय नदी किस जिले में बहती है? तो इसका सही आंसर जो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। दुमका और देवघर में यह बहती है, ठीक है। अजय नदी कहाँ बहती है? दुमका और देवघर में बहती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा आपका यहाँ पर। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है? मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है? हम लोग अभी सभी नदियों के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। फिर हम लोग जो है जब ये सिलेबस ख़त्म हो जाएंगे तो आपको मैं यहाँ पर बेस्ट वन थाउजेंड क्वेश्चन की सीरीज जो है वो रेडी कर रहा हूँ, तैयार कर रहा हूँ आपके लिए, आप लोगों के लिए। तो आप लोग उससे भी ज़रूर देखिएगा जब हम लोग पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद, ठीक है। और उम्मीद है कि इस महीने तक हम लोग सिलेबस जो है वो झारखण्ड जीके की कंप्लीट कर लेंगे और अगले महीने जो है वो फिर बेस्ट क्वेश्चन जो होंगे वो हम लोग देखेंगे। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होगा? मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है? बांस पहाड़ी से, त्रिकुट तिंडर पहाड़ी से, रांची का पठार से या अमरकंटक से? मयूराक्षी नदी कहाँ से निकलती है बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो है आप सभी को पता होगा, त्रिकुट तिंडर पहाड़ी से निकलती है, ठीक है। मयूराक्षी जो निकलती है कहाँ से निकलती है? पहाड़ी से, त्रिकुट तिंडर पहाड़ी से निकलती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मयूराक्षी नदी की सहायक नदी कौन सी है? ठीक है, मयूराक्षी नदी की सहायक नदी कौन सी है? ठीक है, तो इतने सारे आपको नदी जो दिख रहे हैं ये सभी हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर एच जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, यह सभी होगा। टिपरा है, धोवाई है, पुसरो है, मुनबिल है, सिंध है, दौना है, ठीक है। इसकी मैं ट्रिक कर रहा था रेडी, लेकिन अभी तक ट्रिक इसकी नहीं हुई है, अगर मिल जाएगी तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है।
तो मयूराक्षी नदी की सहायक नदी कौन कौन सी है? टिपरा है, धोवाई है, पुसरो है, भाभरी है, ठीक है, मुनबिल है, सिंध है और दउना है। तो आपको याद रखना है ये सात सहायक नदियां हैं मयूराक्षी नदी के। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं, ठीक है। आज थोड़ा लंबा है, मैंने पूरा नदी जो है वो आज सिलेबस ख़त्म करने की टारगेट रखी है, तो आप लोगों को यहाँ पर इसको वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है। हम लोग आज नदी जो है वो पूरा डिस्कस कर लेंगे। मयूराक्षी नदी का मुहाना कहाँ पर है? ठीक है, मयूराक्षी नदी का मुहाना कहाँ है? सोन नदी, दामोदर नदी, गंगा या फिर बंगाल की खाड़ी? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? मयूराक्षी नदी कहाँ जाकर गिरती है या मिल जाती है? तो इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। मयूराक्षी नदी का मुहाना कहाँ है? गंगा में जाकर ये मिल जाती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, मयूराक्षी नदी का अपवाह किन जिलों में है? मयूराक्षी नदी का अपवाह किन किन जिलों में है? दुमका में, साहिबगंज में, देवघर में या गोड्डा में? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? मयूराक्षी नदी का अपवाह किन किन जिलों में है? किस जिले से होकर बहती है मयूराक्षी नदी? दुमका, साहिबगंज, देवघर, गोड्डा। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? तो इसका ऑप्शन जो है, ऑप्शन नंबर अब यहाँ पर ए बी सी डी सभी जो है वो जिलों से होकर बहती है। तो ये आंसर जो होगा यह सभी हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो आपका मयूराक्षी नदी जो है वो इन सभी जिलों से होकर बहती है, और दुमका से भी, हजारी साहिबगंज से भी, और देवघर से भी और गोड्डा से भी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो है ए बी सी डी सभी होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पर झारखंड के एकमात्र नौगम्य नदी कौन सी है? नौगम्य नदी, नौगम्य सॉरी नौगम्य नदी मीन्स हो गया आपका यहाँ पर मतलब हो गया जिसमें नावें चला करती हैं, ठीक है। नौगम्य नदी जो है वो जिसमें नावें चला करती हैं, तो ऐसी कौन सी एकमात्र नदी है झारखंड की? खरकई, मयूराक्षी, ब्राह्मणी या शंख? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? झारखंड के एकमात्र नौगम्य नदी जिसमें नावें चला करती हैं तो वो है सिर्फ मयूराक्षी है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है, जिसमें नावें चला करती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? त्रिकूट पहाड़ी देवघर से, पारसनाथ गिरिडीह से, दुधवा पहाड़ी दुमका से या पद्मा हजारीबाग से? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? दुधवा ब्राह्मणी जो है आपका यहाँ पर नदी कहाँ से निकलती है? ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती थी? ऑप्शन नंबर आपका सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। दुधवा पहाड़ी दुमका से निकलती है ब्राह्मणी नदी, ठीक है। ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? दुधवा पहाड़ी से, जो कि दुमका जिले में स्थित है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। यहाँ पर ब्राह्मणी नदी की सहायक नदी कौन सी है? गुमरो, एरो या दोनों या इनमें से कोई नहीं? ब्राह्मणी नदी की सहायक नदी कौन सी है?
बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? ब्राह्मणी नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा आपका यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। और यह दोनों है, गुमरो भी है और एरो भी है, ठीक है। ब्राह्मणी, गुमरो, एरो, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं और अगला क्वेश्चन है बत्तीस नंबर, ब्राह्मणी नदी का मुहाना कहाँ है? ब्राह्मणी नदी का मुहाना कहाँ है? कहाँ पर जाकर ये मिल जाती है, किस नदी में? ठीक है, तो कोयल में, शंख में, गंगा में या सोन नदी में? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। गंगा में जाकर ये मिल जाती है और ब्राह्मणी नदी का मुहाना कहाँ है? गंगा नदी में है, ठीक है। चलिए इसका ऑप्शन नंबर सी जो होगा सही आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं और अगला क्वेश्चन है गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? पारसनाथ की पहाड़ी से, त्रिकुट की पहाड़ी से, अमरकंटक की पहाड़ी से, राजमहल की पहाड़ी से? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? आप चेक करते रहिए आपके कितने सही कितने गलत होते हैं, इससे आपकी तैयारी जो है वो बेहतर होगी, ठीक है। ऐसा उम्मीद करता हूँ मैं कि आप जो है चेक कर रहे होंगे कितने आपके सही कितने गलत होंगे। आप कॉपी पेन लेकर बैठा करिए और लिखिए, जो जो चीज़ या, जो याद नहीं होती है आपको उसको अंडरलाइन कर लीजिए या फिर नोट कर लीजिए नोटबुक में अपने, ठीक है, ताकि आपको चीज़ें जो है वो याद हो जाएंगी। तो गुमानी नदी कहाँ से निकलती है बताइए, इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? तो इसका सही आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। राजमहल की पहाड़ी से निकलती है गुमानी नदी, ठीक है। गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? राजमहल की पहाड़ी से निकलती है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है गुमानी नदी की सहायक नदी कौन सी है? मेरेल, लावा, केदार या इनमें से कोई नहीं? बताइए गुमानी नदी की सहायक नदी कौन सी है? ठीक है, और एक ही नदी है इसकी जो है वो यहाँ पर इसकी एक ही सहायक नदी है और वो कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। मेरेल नदी जो है वो गुमानी नदी की सहायक नदी है। मेरेल नदी जो है वो गुमानी नदी की सहायक नदी है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है गुमानी नदी की अपवाह क्षेत्र जो है वो कितना है? गुमानी नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? तेरह सौ, बारह सौ, तेरह सौ तेरह या बारह सौ बारह? बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? गुमानी नदी की अपवाह क्षेत्र जो है वो कितना है? तो, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। तेरह सौ तेरह किलोमीटर स्क्वायर जो होगा आपका यहाँ पर उतना अपवाह क्षेत्र है इसका, ठीक है। तो गुमानी नदी का अपवाह क्षेत्र कितना है? तेरह सौ तेरह किलोमीटर स्क्वायर है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है गुमानी नदी का मुहाना है। गुमानी नदी का मुहाना है, उसका मुहाना कहाँ पर है? सोन नदी, दामोदर, पुनपुन या गंगा? गुमानी नदी कहाँ जाकर मिल जाती है या किस नदी में मिल जाती है?
बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? गुमानी नदी का मुहाना है, ऑप्शन नंबर आपका डी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। गंगा नदी में जाकर वो मिल जाती है, ठीक है। तो गुमानी नदी का मुहाना क्या होगा? गंगा नदी होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल सही आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। बसलोई नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ठीक है, बसलोई नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? त्रिकूट पहाड़ी देवघर, बांस पहाड़ गोड्डा, पारसनाथ गिरिडीह, पद्मा हजारीबाग। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? बसलोई नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो इसका सही आंसर होगा, जैसा कि नाम में ही देख लीजिए यहाँ पर बस, बांस लोई है, बांस लोई तो बांस, ठीक है, बांस और बांस, बांस पहाड़ गोड्डा से ये निकलती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। बसलोई नदी कहाँ से निकलती है? बांस पहाड़ से निकलती है, जो कि गोड्डा जिले में स्थित है, ठीक है। तो बसलोई नदी का आंसर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा यहाँ पर। चलिए अगले क्वेश्चन में चलिए चलते हैं, और ये लास्ट क्वेश्चन होगा। बसलोई नदी का मुहाना है, बसलोई नदी का मुहाना कौन सा है? गंगा, आ, सोन, दामोदर या पुनपुन। बताइए इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा? बसलोई नदी का मुहाना है, ठीक है, कहाँ जाकर बसलोई नदी जो है वो मिल जाती है? तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। बसलोई नदी का मुहाना जो है वो गंगा नदी है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही आंसर है। तो ये था आज का महत्वपूर्ण जो है वो झारखण्ड जी के नदियों से संबंधित प्रश्न, और हम लोग यहाँ पर आज नदी जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। लगभग सारे क्वेश्चन जो है सारे सारे नदियों के बारे में हम लोग यहाँ पर देख लिए क्वेश्चंस। अब जो है आगे हम लोग जलप्रपात जो है वो उसके बारे में पढ़ेंगे आगे क्लास नेक्स्ट क्लास से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है नदियों के बारे में आपको अगर एक बार देखें वीडियो, दोबारा देखिए, आपको चीज़ें जो है याद हो जाएंगी, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर याद करने करवाने के लिए ही आपको ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो आप इसे बार बार देखा करिए, देखा करिए और इसको याद किया करिए, ठीक है। चीज़ें जो है आपको याद हो जाएंगी बार बार जब देखेंगे आप इसे सुनेंगे, ठीक है। तो अगर वीडियो पसंद आई तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और जो है आप वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, अधिक से अधिक दोस्तों लोग को जोड़िए, ठीक है। ये आपसे मेरी छोटी एक छोटी सी गुजारिश है, आप इतना तो कर ही सकते हैं जब मैं आपके लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, ठीक है। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए।